हे गाईज, वेलकम बैक टू ठाकुर सारव व्लवर याराँ सबसे पहले मैं करता हूँ थैंक यू उन लोगों का जिन लोगोंने ना जितने भी मैंने लाइक एम रखे हैं उन सबको पूरा कर दिया तो यह बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का और आज की वीडियो होने बालाजी फायरवर्क्स गुडगाओं में जिनकी शॉप है जिनका मैंने वीडियो किया है उनकी तरफ से हैं तो भाई उनके शॉप की फायर क्रैकर की क्वालिटी आज आप लोगों को देखने को मिलने वाली है इस वीडियो में तो आज आज दिखाता हूँ कि क्या-क्या करके लाया हूँ आओ दिखाऊं आप लोगों को अपना स्टॉक कि आज स्टॉक में क्या चीजें होने वाली हैं सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाऊंगा चुटकू सा प्यारा सा स्काइशॉट सिक्स काइशॉट इसमें च्छे होने वाले हैं उसके बाद मेरे पास है अभी बाद मैं दिखाता हूं दूर फिर भाई ये चीज मिली है मुझे ये न विसलिंग वाला अनार है तो बेसिकली ये चिलाने होल है जब ये जलेगा तो इसको भी देखेंगे क्या सेक्सी लगता है ये देखने में और ये रहा तो ये भी देखने को मिल जाएगा आपको आप देखेंगे कि कुछ चीजर आपको आज के पार्ट में मिलेंगी कुछ चीज साइद करने कया करना क्या और भाई ये वह चीज के बात करा रहाएँ कि वीडियो लेंथी हो सकती है थोड़ी ये रहा भई है 30 SHOTS जो की आज मस जलने वाला है और भाई उसके बाद आन दि इसकी भी टेस्टिंग आप लोगों को देखने को मिल जाएगी तो बने रहो चैनल पर यार और देखो चलो शुरू कर देते हैं तो भाई स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को सबसे पहले ट्राइब करते हैं यह वाला शिक शॉट तो भाई यह जो शॉट होने वाला है ना इस की साथ के साथ ही बेंड बच जाने वाली है और ना अर्मान पानी में फिर जाएंगे सारे यतने भी है तो भाई यह निकल गया अच्छे से और अंदर से कुछ ऐसा दिखता ही है देखना साला साइड में चेपम लगा दिया बस बात खतम चलो इसको फूकते हैं और देखते सीधी जगह पर रखना सीधी जगह पर रखोगे तब भाई चीके बरना आड़ा टेड़ा किसी के घर में तुम गुसा रहे हो मजा नहीं आएगा पड़ोसी आके और कूट देगा तुम्हें हवा चल रही है बड़ी तेज माच इस न बुझ जा है तो भाई लग चुका आग इसमें और भाई लग तो रहा वहंकरी भटेगा देखते हैं क्या कुछ बनाने वाला ये आसमान में और ये भट जा भाई किसका इंजार कर रहा है फुस्ची तो नहीं निकलेगा तो भाई देखा आपने छे शॉट ना बड़े ही सई फूटे है पर एक चीज बताना चाहूंगा जो गलती मैंने किया आप मत करना जब भी जला वाग लगा हो तो भाई ये चीज ना फार फूर के साइड करते हैं क्योंकि मेरा शॉट देखो यहां पे लगा है उससे हो सकत अब भाई बारी नेक्स्ट आइटम की जो की होने वाले हैं तो भाई ट्वैल शॉट ना कुछ ऐसे दिख रहे हैं यह बाला जी कंपनी के ही है और भाई इसको फूग लेते हैं अब भाई यह देखो इसका डबबा अब इसमें गलती नहीं करनी फिर से यह साइड के में फा अब देखो यह 12 शॉट निकलाया विया तो यह 12 शॉट दिखने वाला अंदर से कुछ ऐसा अब की बार कुछ लगनी रहा मुझे की अड़े का बीच में कुछ होगा सुरली इतनी सी दी हुई है 20 की छोटी दी हुई है 6 शॉट में ज्यादा बड़े थे तो चलो फूग ले सुरली काफी अंदर तक जा रही है कि चिंगारी दिखी रही होगी वीडियो में आप लोगों को फट जा भाई क्या अगया फुस्ति फुस्ति ना हुझी हो भाई कि अब तो भाई तो भाई 12 शॉट फट चुके हैं आपके सामने लेकिन एक चीज है इस 12 शॉट में क्या है कि ऊपर जाके फट रहे हैं लेकिन वैसे फैलते हैं वो नहीं मिलने वाला तो सिर्फ शॉट आई है यह मस्त ऐसे चलेंगे उपर जाकर फूट जाएंगे नीचे से फटेंगे उप 30 शॉट और भाई यह 30 शॉट जो है ना मेरे को लगता है बहुत ही सही फटेगा बहुत ही अच्छा रहेगा तो अब देखो भाई 30 शॉट किस तरीके से इन लोगों ने बना रखे हैं तो भाई 30 शॉट की पैकिंग है कुछ इस तरीके से और इसमें 30 शॉट बीच में डाल में तुमकी कैसा लगा कैसा नहीं वह भाई माच इसी बुझगी अब बहुत तेट चल रही है लग गई आग अब देखो क्या होता है भाई साहब फटने वाला 30 शॉट यह 30 बार उपर जाएगा अब हमें तो लो भाई मजे पूरे करो इंज्वाए करा हुआ भाई आप करो है झाल झाल तो भाई दोग लिया ना अपने 30 shot कितना कमाल का जला बड़ा ही अमेजिंग था बाला जी की जो है ना 30 shot 12 shot 6 shots आ रही बहतरीन है और बड़ा ही मज़ा आया पाकी की जो material है उसका आपको मिलेगा वीडियो next part में तो भाई बने रहो मेरे साथ मेरे चैनल पे चैनल को कर दो subscribe वी sky shot चलो मिलते है next part में दवतार के लिए take care guys